गुरकपूर जिले में गुरुवार को तीन नए कुरुना संक्रमित मरीज मिले हैं जिसमें शहरी शेत्र में दो कुरुना संक्रमित मरीज मिले हैं जबकि ग्रामियर शेत्र में एक कुरुना संक्रमित मरीज मिला है वहीं BRD Medical College गुरकपूर में 60 पर से एक पुरुस की मौत हुई है इसके बास से जिले में संक्रमितों की संख्या 69,314 हो गई है इन में 843 की मौत हो चुकी है 58,410 लोग स्वस्थ हो चुके हैं जबकि एक्टिव केस 61 हो गए है इस सम्मंथ में CMO Dr. सुधाकर पांडे ने लोगों से विसे साधानियों को बरतने की अपील भी की है दोगश की दूरी मास्क है जरूरी सामाजिक दूरी का करेपालन अपने और अपने परिवार को बनाये स्वस्त और सुरक्षित CMO Dr. सुधाकर पांडे ने बताया कि इस विमारी से बचने के लिए विसे सतर्टा बरतनी होगी और लोगों को भीर भार से बसते हुए मास्क का इस्तमाल करना होगा जब तक कि कोर्णा की वैक्सिन सभी को लगने ही जाती तब तक मास्क ही सबसे बड़ा हतियार है